जय हिंद दोस्तों, रेडियो ऑपरेटर और यूपी कांस्टेबल दोनों के लिए बहुत अच्छी खबर है। देखिए, बूंद बूंद से तालाब भरता है और छोटी छोटी जो न्यूज़ आती है उससे एक उम्मीद पैदा होती है। ऑपरेटर के एग्जाम को लेकर भी है और कांस्टेबल को लेकर, दोनों के लिए है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, एक चीज़ बता दूं कि गवर्नमेंट जो है अपने लेवल पे अपना काम करे जा रही है। जैसे बहुत लोग पूछ रहे हैं टेंडर का क्या हुआ, रेडियो ऑपरेटर का टेंडर फाइनल हो चुका है। बार बार एक ही चीज़ नहीं बताया जाता है 10 यूट्यूबरों की तरफ। आपका एग्जाम में भी प्रोसेस हो चुका है। देखिए, एक्सपेक्टेड आपका एग्जाम जो है रेडियो ऑपरेटर का पूरा उम्मीद है कि मैंने पहले ही वीडियो में बताया है कि जो अब तक पता चला है, हम भर्ती बोर्ड नहीं है, चाहे कोई और वीडियो बनाते हैं वो भर्ती बोर्ड नहीं है, भर्ती बोर्ड अलग होती है, वहां से जो पता चलती है वही आप लोग बताने की कोशिश करते हैं। नोटिस आया है वो उसके बारे में बताता हूँ कि नोटिस में क्या लिखा हुआ है। अभी जो ऑफिशियल लेटर आया हुआ है उसके बारे में बताता हूँ क्या लिखा हुआ है उसमें। आपको रेडियो ऑपरेटर का जो एग्जाम है अक्टूबर लास्ट या फिर नवंबर, यही उम्मीद माना जा रहा है आपका एग्जाम होने का। मैं इससे पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ, आज फिर भी बता दे रहा हूँ और यही उम्मीद लेकर चला जा रहा है। इसका रीजन एक और निकल के आ रहा है कि जो लेटर है उसमें जो है भर्ती बोर्ड ने जितने सेंटर हैं हर जिलों के सेंटर में ऑफलाइन प्लस ऑनलाइन की सूची मांगी गई है कि क्या व्यवस्था है वहां पे, कितनी कैपेसिटी है, प्रिंसिपल जो हैं, जो हेड हैं, उनके नंबर, उनके ईमेल आईडी, ये चीज़ें मांगी गई हैं। अगर ऑफलाइन है तो वहाँ पे कितने कंप्यूटर्स हैं, कितने लैब्स हैं, क्या सिस्टम है, कैसी इंटरनेट व्यवस्था है, ये सब चीज़ के बारे में डिटेल अपना भर्ती बोर्ड के द्वारा लेटर जारी करके मांगा गया है। तो ऑब्वियसली बात है, टेंडर जो कंपनियां हैं वो इंटरेस्टेड हैं, वो अपना काम कर रही हैं, इस वजह से ये लेटर जारी हुआ है। कितने जिलों में मौजूदा सेंटर है उससे क्या अनुमान लग जाएगा कि कितने कैपेसिटी है, क्या है, कैसे व्यवस्था करानी है, कैसे एग्जाम की करानी है। तो इस लेटर में बेसिकली यही चीज़ के बारे में बताया गया है। ऑनलाइन में कितनी आपकी व्यवस्था है, अभी ये भी कंफर्म नहीं हुआ है। अभी तक लग चल रहा था कि हाइब्रिड मोड में होगा, फिर ऑनलाइन हो रहा है कि किस मोड में आपका एग्जाम होगा। लेकिन रेडियो ऑपरेटर का पूरा उम्मीद है कि ऑनलाइन ही एग्जाम होगा आपका कांस्टेबल का। अब दूसरी बात एक चीज़ कर लेते हैं कि देखिए, रेडियो ऑपरेटर एग्जाम और यूपी पुलिस कांस्टेबल का फॉर्म दोनों आस ही पास आएगा। अगर मान लीजिए आपका रेडियो ऑपरेटर एग्जाम नवंबर में होता है तो अक्टूबर लास्ट या फिर नवंबर में आपका यूपी कांस्टेबल का फॉर्म भी स्टार्ट हो जाएगा भरना। बहुत लोग सोच रहे हैं कि इस साल तक आपका यूपी कांस्टेबल का भी एग्जाम हो जाएगा, तो वो पॉसिबल नहीं है। आप इस साल तक केवल फॉर्म भर सकते हो। और जो आपकी एज, अगर फॉर्म आता है तो जो आपकी एज होगी वो जुलाई से मान के चलिएगा, 1 जुलाई से आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। आप अगर 18 साल के हो जा रहे हो तो वो बेटर है, आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हो। और एज क्राइटेरिया के बारे में तो अब तक कुछ पता नहीं चला है। उम्मीद यही की जा रही है कि आपको मिले एज रिलैक्सेशन आपको मिले। पहले बहुत सारे थोड़ी बहुत इसमें भी चेंजेस की गई हुई है। 58,700 कुछ पोस्ट हैं, जिसमें आपको 41,000 सिविल है और 10,000 पीएससी, मतलब टोटल वही 52,000 के आसपास आपका सिविल और पीएससी और जेल वार्डर सब मिला के 58,000 के आसपास पोस्ट है आपका। कुछ शायद सब्जेक्ट में जीके यूके में भी चेंजेस किए गए हैं जो आपको आगे पता चल जाएंगे जैसे जैसे। देखिए एक ही चीज़ है, छोटी छोटी जो अपडेट आती हैं, जो लेटर्स आते हैं, जो आप लोगों को नहीं समझ में आता है, ये सब वीडियो बनाने का एक ही मोटिव होता है कि आपको पता चले और आपको भी अब जो उम्मीद खो रहे हो वो एक उम्मीद बनी रहे कि हाँ कुछ ना कुछ तो अपडेट आ रहा है, कुछ पता चल रहा है। बहुत लोग कर रहे थे सर रेडियो ऑपरेटर एग्जाम के बारे में बताइए, एग्जाम के बारे में बताइए, एग्जाम के बारे में ऑफिशियल कुछ पता चले तब तो आपको पता है। जो ये आया है इससे उम्मीद लग रही है कि आपके एग्जाम के ही लिए वो भर्ती बोर्ड जो है वो तेजी दिखा रहा है, सेंटर के सूची मांग रही है, ऑफलाइन है ऑनलाइन क्या व्यवस्था है उस हिसाब से एग्जाम कराने के लिए इंटरेस्टेड है, तभी आपकी एग्जाम के प्रोसेस बढ़ेगी। तो आप अपना काम करते रहिए, आप अपने एग्जाम में लग रही है। मैंने आपको इससे पहले वीडियो में बता रखा हूँ कि क्या चीज़ है, आपका नवंबर अक्टूबर तक एग्जाम हो सकता है, उम्मीद अक्टूबर लास्ट या नवंबर तक एग्जाम हो सकता है, इस साल तक एग्जाम हो जाएगा ये कंफर्म है। भर्ती बोर्ड ने खुद बोला था कि 4 महीने के अंदर आपका एग्जाम कराएगा। तो आप बाकी रेडियो ऑपरेटर के जॉब से रिलेटेड आप वीडियो देख सकते हो, Job profile से रिलेटेड वीडियो। एग्जाम कराना किसी भी कंपनी किसी भी भर्ती बोर्ड के लिए इतना आसान नहीं होता जितना आप लोग समझते हो। फॉर्म निकाल दो और हो जाता है, बहुत सारी लंबी प्रक्रिया होती है, उससे गुजरना पड़ता है। दूसरी चीज़ आपको एक बात बता दूं, मैंने कल एक वीडियो डाला हुआ है upsi को लेकर, यूपी कांस्टेबल करोगे, वो जाकर आप देखिए, बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगी और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में मैंने डिस्कस किया हुआ है जो कि आप लोग के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। जितने लोग तैयारी कर रहे हैं अगर उनको कोई गाइड बुक चाहिए तो मैं एक बुक रिकमेंड कर देता हूँ, चौकसू प्रकाशन की बुक है। इसमें 2018-2019 प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर थे, ये प्लस पॉइंट है। गाइड बुक है, इसके साथ साथ इनकी प्रैक्टिस सेट भी आती है, तो आप डिस्क्रिप्शन लिंक है वहां से जाके बाई कर सकते हो, बहुत अच्छी बुक है। सिंपल सी बात है कि आप सारे बुक्स लगा सकते हो। मैं खुद देखता हूँ उसको, उसके बाद पढ़ता हूँ, उसके बाद आपको रिकमेंड करता हूँ। तो देखिए लास्ट चीज़ आपको बता दूँ, हर कोई अपना काम कर रहा है। आपको जो लोग इस चीज़ चक्कर में लगे हुए हैं कि आज कोई अपडेट आ जाए, आज कुछ नया नया कुछ पता चल जाए, डेली डेली इंटरनेट पे अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, वो एग्जाम में रह जाएंगे, इतना मैं बता रहा हूँ। सिर्फ अपनी पढ़ाई से मतलब अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, अपना स्टडी कंप्लीट कर रहे हैं। अगर आप रेडियो ऑपरेटर की भी तैयारी कर रहे हो तो कम से कम 2 बार अपना सिलेबस कंप्लीट करने की कोशिश करो, समझो कि एक अच्छा स्कोर कर सकते हो। ज़्यादा दिन का एग्जाम नहीं होगा, 4-5 दिन में, 4-5 शिफ्ट में ख़त्म कर देंगे एग्जाम। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप अपनी तैयारी में जोर शोर लगाओ, अपनी तैयारी को कंप्लीट करो, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो, गलती फाइंड करो। मैंने जीके के ऊपर आप लोग के रिक्वेस्ट पे वीडियो बना दिया है, मैंने मैथ्स के ऊपर वीडियो बना दिया है, और किसी चीज़ की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करो, मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, आपके कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। तो मैं इतना मेहनत करता हूँ, बस क्या चाहता हूँ आप लोग से, चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक करो, सपोर्ट करो, इंस्टाग्राम फॉलो करो। मिलते हैं किसी वीडियो में, अगर कुछ नया अपडेट, कुछ जेन्युइन अपडेट आएगा तो जरूर उसे वीडियो बनाएंगे। जय हिंद।